तो हमें दादा कहानी बता रहे थे, इतिहास बता रहे थे ओरछा का, और लेकिन उनकी खुद की एक कहानी है। एक ऐसी कहानी कि एक चौकीदार जब यहाँ पर चौकीदारी करने की नौकरी करता है और तीस सालों का अनुभव, उन्हें नौकरी करते करते विदेश से पर्यटक आते हैं, उनको देखते हैं, समझते हैं तो उनकी भी लालसा होती है कि मेरी बच्ची क्यों ना इंग्लिश बोले। और दादाजी की ये भी एक कहानी है कि उन्होंने अपनी बच्ची को यहाँ पढ़ा कर इंग्लिश यहीं पढ़ाई और भी पढ़ाई करा के आज ऑस्ट्रेलिया भेज दिया है। तो हमें बड़ा ताज्जुब हुआ कि बताएँ एक चौकीदार और अपनी बच्ची को इस तरह, उनको भी हिस्ट्री अपनी पूरी पता है, इतिहास यहाँ ओरछा का। और अब कैसे दादा मन में आया आपको श्रीवास जी की बच्ची को इस तरह पढ़ाना चाहिए?
बच्ची को मैंने जो है शुरू से वो इंटेलिजेंट थी, होशियार थी तो उसको इंग्लिश स्कूल से पढ़ाया और इंग्लिश स्कूल से फिर इसको मतलब बेटी का नाम है हृदय श्रीवास।
जी। क्या नाम है आपकी बेटी का? हृदय श्रीवास। आज कहाँ पर हैं?
हाँ जो आज ऑस्ट्रेलिया में डेंटिस्ट है वो और यहाँ पहले उसने गाइड का काम किया तो ओरछा में भी करती थी, इसके बाद में उसका लाइसेंस नहीं बना था तो यहाँ के गाइडों ने थोड़ा परेशान किया तो उसको मैंने दिल्ली भेज दिया।
अच्छा। अच्छा।
तो दिल्ली में उसने स्पेनिश सीखी, स्पेनिश के बाद वहाँ ग्रुप लीडर बन गई थी तो ग्रुप का काम करती थी।
अच्छा तो उसके बाद हाँ।
मतलब पूरा अपनी साइड। इसके बाद में उनने, उन्होंने जो है अपना शादी का विचार बना लिया। तो मैंने कि भाई देखो हिंदू धर्म में एक ही बार शादी होती है तो ये बता दो।
हाँ।
तो वो जो विदेशी थे उनके माता पिता भी केरला के थे तो उन्होंने उनसे बात हुई तो तीन साल उनकी बात चली।
अच्छा।
इसके बाद में जो है उन्होंने मैरिज कर लिया।
वही मैरिज कर हाँ।
तो हम लोग भी दो बार ऑस्ट्रेलिया हुआ है पति पत्नी, एक बार पंद्रह दिन के लिए गए थे, एक बार जो है अड़तीस दिन के लिए गए थे हम।
अरे। कमाल है कमाल है आपकी भी कहानी। तो अभी हृदय श्रीवास जी आती हैं इंडिया नहीं आते?
नहीं अभी अक्टूबर में आई थी, हर साल आती है वो एक बार।
अच्छा हर साल आती हैं।
हाँ।
कितने वर्ष की थी जब हृदय से यहाँ आपके साथ आना चाह
ये हमारे साथ आना जाना डे, डेली खाने का टिफ़िन लेके आती थी तो मैं टूरिस्टों से बोलता था बात करो, तो उसको इतना एक्सपीरियंस हो गया था कि इंग्लिश के बारे में तो बहुत आगे निकल गई थी वो।
हाँ। हाँ मतलब ये बहुत अच्छी इंग्लिश हो गई थी उनकी।
हाँ हाँ वो इंग्लिश अच्छी हो गई थी। वो हिस्ट्री मैंने जो मुझे आता है वही मैंने अपनी बच्ची को सिखाया तो वो उसी से जो है वो आगे बढ़ गई।
श्रीवास जी कितने गाइड होंगे ओरछा में?
ओरछा में आज की स्थिति में कम से कम चालीस पचास गाइड होंगे, तीस चालीस।
हाँ तीस चालीस गाइड होंगे।
जी।
जब हम आप दादा से बात कर रहे हैं श्रीवास जी से तो दादाजी बता रहे हैं कि मेरे पास अगर मैं बताने बैठूँ तो पूरा दिन लग जाएगा ओरछा की हिस्ट्री बताते बताते।
जब हाँ ओरछा के बारे में, हर जहांगीर के बारे में, राजा महल के बारे में।
चलो वो अभी राजाओं का ज़िक्र ना करके आपकी बेटी की ही कहानी जानते हैं। दादा तो अभी और कोई फॉरेन यहाँ विदेश गया है ओरछा से क्या कोई गाइड? जाते रहे हाँ।
नहीं, यहाँ यहाँ से काफ़ी लड़के पहुँच गए विदेश, काफ़ी लड़के हैं यहाँ से और काफ़ी लड़कियाँ, दो तीन लड़कियाँ भी यहाँ से, जैसे कछु ऑस्ट्रेलिया में है, कछु अमेरिका में है।
विदेश पहुँच गए हैं। हम्म। यहाँ के लोकल जैसे इतना लोग बाहर से आते हैं घूमने तो क्या यहाँ पर्यटकों की वजह से व्यापार बढ़ा है?
जी।
कुछ और भी डेवलप होना चाहिए?
वैसे मेन जो है कम से कम पर्यटक की वजह से बीस हज़ार आदमी यहाँ का कम से कम पलता है उससे।
हाँ। हाँ।
जो जो दुकानें जितने गरीब छोटे लोग हैं तो इनका सबका माध्यम चलता है और फिर राम राजा की नगरी है तो यहाँ राम राजा के में लोकल अपने आसपास के बहुत यहाँ हर पुख के दिन मेला लगता है।
हम्म। अच्छा एक जानकारी और चाहिए जैसे इंडियन अपने लोग आते हैं तो उनका तो टिकट कम होगा वो अंग्रेज़ों का क्या अंग्रेज़ों हाँ हाँ।
देखिए उनका टिकट है पचास रुपये में सारा पूरा ओरछा चल में चलता है उनका और फॉरेनर का है साढ़े सात सौ रुपये।
हाँ हाँ। अंग्रेज़ों का साढ़े सात सौ का।
साढ़े सात सौ रुपये है।
हाँ तो जिस तरह से हमारे देश को लूटा है उनको थोड़ा सा बढ़ा के चार्ज रखा गया है।
नहीं नहीं उनका पैसे उनका डॉलर और अपने पैसे का बराबर ही उसमें वो एवरेज आ एवरेज आ जाता है।
अंतर है। आ जाता है इस तरह से।
जैसे आप समझिए कि उनका एक डॉलर पचास रुपये का है।
हम्म अभी तो ज़्यादा है डॉलर।
साठ सत्तर का पचहत्तर का भी पहुँच जाता है अस्सी का भी पहुँच जाता है।
हाँ हम्म हाँ। अस्सी का हाँ बिल्कुल।
तो अब वो डॉलर के हिसाब से उनको कोई ज़्यादा पैसा नहीं लग रहा है।
जी। लग रहा है। तो जैसे आप बता रहे हैं श्रीवास जी कोई एक ऐसी कहानी यहाँ से हो कभी अंग्रेज़ों को यहाँ दिक्कत तो नहीं होती है सुरक्षा में कि कोई ऐसे घटना हुई हो अंग्रेज़ों के साथ कभी?
तो ऐसा तो अब देखो ये ये जितनी भी छतियाँ हैं चार सौ पाँच सौ वर्ष पुरानी हैं तो अपन लोगों में बताया जाता है कि चार सौ पाँच सौ में जो है वो मनुष्य का रूप ले लेता है।
ऐसी घटना बीच में एक घटना सुनने को मिली थी। हम्म।
तो फिर वो ऐसी शक्तियाँ नहीं रहती हैं। जो भूत योनि में कहते हैं कि भूत योनि तो अब चार सौ पाँच सौ वर्ष में सब तर गए हैं।
हाँ। हम्म।
तो इन चीज़ों की पहले ज़्यादा वो
यहाँ छतियों की कितने लोगों की देख रेख है?
हैं छतरियों में वैसे परमानेंट में दो लोग हैं, बाकी सिक्योरिटी काम कर रही है।
जैसे
और ये जो गार्डन है, ये गार्डन भी एक सिंगलोटी पिक्चर आई थी ऑस्ट्रेलियन सिंगलोटी तो उन्होंने ये पेड़ मंगवाए थे तो ये पेड़ जो है इक्कीस पॉइंट थे ओरछा में दो महीने शूटिंग चली थी।
हम्म। सिंगलौटी। अच्छा। यहाँ पर।
तो हाँ तो ये पेड़ जो है सारे वापस जाना थे।
हम्म। अच्छा ऑस्ट्रेलिया।
हाँ तो सात दिन के लिए ऑस्ट्रेलिया नहीं, जैसे आपसे कंट्रैक्ट पे लिए तो चार लाख के लिए और आपको वापस कर देंगे, दो लाख तो वापस हो ही जाएँगे।
हाँ पेड़। हाँ। हाँ हाँ।
तो ये जो सब बाल्टियों में रखे हुए थे तो सात दिन की यूनिट चला गया ग्वालियर।
हम्म। हाँ।
तो हम और नारायण सिंह थे तो हम और नारायण सिंह ने जो ये पेड़ ज़मीन में गड़वा दिए थे। ये गार्डन की देन ही मेरी then है कि जो मैंने पूरा गार्डन लगवाया है।
वाह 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 वाह। ये बताएँ विदेश विदेश से लोग यहाँ शूटिंग करने आए लेकिन इनकी सूझबूझ से श्रीवास जी की कि ये पेड़ बाल्टियों से उन्होंने गपवा दी और आज जो इतनी हरियाली ये गार्डन है खिला खिला लग रहा है।
हाँ इसमें इसमें गवर्नमेंट का कोई भी पेड़ नहीं, मगर गवर्नमेंट ने फिर व्यवस्था की, खाद, बीज, पानी गवर्नमेंट दे रही है। जब मैं डेवलप हो गया तो सबको अच्छा लगता है। आज हमारे अधिकारी भोपाल या कहीं से भी आते तो वो गार्डन को देख के बहुत खुश होते हैं।
अच्छा लगा आपसे बात करके और आपकी बेटी को और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ।
जी।
आप ऐसे ही तरक्की करते रहें।
ठीक है जी, जय।
धन्यवाद।